हेलो फ्रेंड्स वल्कम बेक टू माई चैनल सुनास क्रेटिविटी तो फ्रेंड्स आज आपके साथ शेयर करेंगे इस थाल पोस का नेक्स्ट पार्ट इसमें देख सकते हैं आप लोग हमने इसको बना के यह देखे पूरा कंप्लीट कर लिए फैनली पूरा यह देख्या कंप्लीट है देख सकते हैं जो कंप्लीट हो गया उसी को आपकी साथ हम शेयर कर रहें ठीक है तो इसको आज कि बहुती easy and बहुती simple way में सबसे पर देखिए एक knot लगाएंगे simple जिस तरीके से आप लगाते हूं लगा लीजिएगा और मैं लगा लेती हूं देखिए इसे तरीके से double knot कर लेते ताकि thread खुलेगा नहीं ठीक है निदिल में यहां ने thread को डालके रखा हुआ है देख सकते हो आप लोग यहां पर हमने six stick को stitch कर लिया है देख सकते हैं बाकी side side से भी stitch करना बाकी है ठीक है और last में आप देखिए यहां से एक और टिकी है जो की अभी stitch नहीं हुए इसको भी stitch करना चलिए stitch करके आपको दिखाते हैं ठीक है तो बने रही वीडियो के end तक और जो भी मित कि अभी यहां से यह हमने इधर से उल्टे side से needle को देखी इधर side से डाला कि इधर से निखाल लेंगे ऐसे ठीक है और बाकी इस साइट से हमने इसको भी इधर से पकड़ना है और इधर से इसको पकड़के इसको स्टिच करना है देख सकते हैं आप लोग बहुत ही इजी है इसको स्टिच करना लेकिन कई कमेंट्स भी आ रहे थे कि इसको कैसे स्टिच करेंगे कैसे जोड़ेंगे देख सकते हैं आप लोग इसी तरीके से उसको भी जोड़ेंगे उस वरे थालपोज को भी जो आप लोग कह रहे थे और इसको भी ऐसे स्टिच करेंगे ठीक है तो देख सकते हैं आप लोग बहुत ही इजी बहुत ही सिंपल सा पैटर्न है और बहुत कम टा तरीके से बनाते जाएगा ऐसे स्टिच कर लेना है ठीक है एक चेन इधर से लीजिएगा और एक चेन उधर से और इस तरीके से स्टिच होचा जाएगा बहुती इजी इसको स्टिच करते जाएगा ठीक है तो भी मैं इसको स्टिच कर लेती हूं फिर साइट से जो स्टिच करन पता नहीं चलेगा फ्रेंड्स किस तरीके से कहां से और आप सिंगल थ्रैड का यूज़ करिए गें मैं बार-बार आप लोग से कहूंगी ठीक है डबल मत लगाईए गारडबल लगाईए गाई तो वह उसे तरीके से उपर से दीखे गा देखेंगा इस तरीके से सिंच करने करेंगे दिखिए कितना इजी इसको स्टिच करना ठीक है तो इसी तरीकी से आप लोग स्टिच कर लीजिएगा बहुत ही इजी बहुत ही सिंपल सा है जो कि मैं आप लोग की साथ बता कि शेयर करें और एक और बता दूँ मैं अगर आप लोग का कोई भी फंदा थोड़ा सा ज पूरी कंप्लीट हो जाई है और फ्रेंड्स देखिए इसका फाइनल लोग कितना खुबसूरत लग रहा है बनने के बाद ठीके सारा स्टिच करके इसमें जालरे भी लगानी है तो वह भी इनकंप्लीट है वह भी हम बाद में आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करे हैं यह देखिए यह देख सकते हैं आप लोग और राइट साइड भी देख सकते हैं ठीक है तो बिल्कुल छार रहा नहीं भी इस तरीके से करते हैं तो अभी हमूं करते हैं जूम हो घ्रते के 09 1 020 Still प्रेंड कर लेते हैं पर वह सबक्राइब के कि तरीके से इसको दिखाना है सारा कुछ अभी आप लोग के साथ हम शेयर करतें ठीक है तो ऐसे ही स्टिच करना करिएगा फ्रेंट्स अभी साइट साइट से भी स्टिच करना बताएंगे आपको किस तरीके से उसको भी अर्जेस्ट करके हम स्टिच कर लेंगे ठीक है तो बह तो यह adjust हो जायागा ठीक है दीख सकते हैं आप लोग फिर नेक्स्ट ऐ फंदे को पकड़ के ऊसे जड़ बगल वाले फंदे में एक कद रिज़स्ट कर लिजीएगा तो यह जाके वहीं पिक दम ठीक से बैट जायगा देख सकते हैं अप लोग ऐसे ठीक है तो बहुत ही easy है औ तो यहां पर नाट लगा लेंगे और थ्रेड को यहीं पर हमकट कर देने तिया सी काल ले दिंगे 20 इसको इस साइड丁 से इकाल द dekal love with creation. एसको इसको करना ती गया है फिर से नॉट लगाएंगे और जो साइड वालाला नाइस को वह आपको इस्टिश करके दिखा दे लिए नागाया हमने हमने है अभी साइड वाला भी देख लीजिए आप लोग अभी ये देख inner ये हमने इस तरीके से आप लोग के साथ शेयर किया ये ठीक है सारे पार्ट्स देख सकते हो आप लोग ये 7 के 7 है पूरे यहाँ पे है ना देखिए 1 2 और ये 3 4, 5 ठीक है 6 हो गया और ये 7 तो ये पूरे 7 पार्ट्स है इसके अब देखिए साइड वाला भी मैं आपको स्टिच करके दिखा दू सारा फिर वैसे ही आप लोग स्टिच कर लीजिएगा ठीक है तो देख सकते हैं आप लोग यहां से स्टिच करना है तो इन दोनों को पकड़ेंगे साइड वाले हैं ठीक के और यह जो पंखुडी में स्टिच करना है इसको इस साइड से एक लेना है और यहां से एक साइड से लेना है ठीक है और दोनों को इस तरीके से स्टिच कर देना है देख सकते हैं आप लोग इस तरीके से तो यह देख सकते हैं आप लोग बहुत ही सिंपल इसको स्टिच क होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए का बैल आइकन को प्रेस कर लीजिए गा जिससे की मेरी आने वाली नई वीडियो सब्सक्राइब कर लीजिए के लिजिए के आपको तो आपको तो अदक इसको मिलते हैं इसके नेक्स पार्ट तब तक के लिए बाई वाई टे के यरे अंड थेंक्स वर वाचिंग बाई